Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बहुत ही प्यारा सा single colour में डिज़ाइन बनाने वाले हैं। देखिएगा फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारी केबल जैसी दिखाई देती है, जो देखने में बेहद सुंदर दिखाई देती है। फ्रेंड्स, इस पैटर्न को बच्चों के Sweater में, Cardigan में, कोटी में, जेंट्स Sweater में, जैकेट में, कैप में, कहीं भी अप्लाई करिएगा फ्रेंड्स, बन के बहुत ही सुंदर नज़र आता है। बहुत ही आसान सा पैटर्न है, सिर्फ दो ही लाइन का डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं ट्यूटोरियल। फ्रेंड्स, इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें थ्री के मल्टीपल में फंदे लेने होंगे। कोई भी फंदा हमने एक्स्ट्रा नहीं लेना है। तो यहाँ निडल पे मेरे पंद्रह फंदे हैं। ये पैटर्न हमारा दो लाइन का है, सीधी तरफ से शुरू होगा। तो स्टार्ट करते हैं डिजाइन की फर्स्ट रो सीधी साइड। सबसे पहले एच के फंदे को स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे। अब यहाँ से तीन फंदों में हम डिजाइन बनाएंगे। पहले फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब ये दो फंदे हैं। अब यहाँ पे हमने दो फंदों से तीन फंदे बनाने हैं। इसमें से जो पहला वाला फंदा है इसको हम बैक लूप से सीधा बुनेंगे। यहाँ पे हमारा एक फंदा बन गया है। अभी इस फंदे को निकालेंगे नहीं, धागा अपनी तरफ लाएंगे। जब हम दो फंदों को सीधा बुनेंगे तो यहाँ पे जाली पड़ने से एक फंदा यहाँ पे हमारा बढ़ जाएगा। धागा अपनी तरफ है, दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए। बाद में दोनों फंदों को ऐसे निकाल देंगे। यहाँ पे हमने दो फंदे से तीन फंदे बना दिए हैं। एच के फंदे को छोड़ के इन्हीं तीन फंदों को पूरी रो में दोहराएंगे। फिर से देखिएगा, धागा अपनी तरफ लाएंगे। अब तीन फंदों में हम डिजाइन बनाएंगे। पहले फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ पे हमने दो फंदों से तीन फंदे बनाने हैं। पहले फंदे को हम बैक लूप से सीधा बुन लेंगे। अब इस फंदे को निकालेंगे नहीं, धागा अपनी तरफ लाएंगे। जाली डालते हुए हमने दो फंदों को बैक लूप से सीधा बुनना है। तो धागा अपनी तरफ है, दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए। तो यहाँ पे हमारे दो से तीन फंदे बन गए हैं। बाद में दोनों फंदों को ऐसे निकाल देंगे। फिर से रिपीट कर रहे हैं, धागा अपनी तरफ लाएंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करके। अब यहाँ पे हम दो फंदों से तीन फंदे बनाएंगे। पहले वाले फंदे को हम बैक लूप से सीधा बुन लेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। तो यहाँ पे हमारे तीन फंदे बन गए हैं। बाद में दोनों फंदों को ऐसे निकाल देंगे। फिर से देखिएगा, धागा अपनी तरफ लाएंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करके इस फंदे को पहले हम बैक लूप से सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे। उसके बाद दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। तो यहाँ पे हमने दो फंदे से तीन फंदे बना दिए हैं। बाद में दोनों फंदों को ऐसे निकाल देंगे। अब लास्ट में हमारे दो फंदे बचे हैं। धागा अपनी तरफ लाएंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे करके एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पे डिजाइन की फर्स्ट रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में, डिजाइन की सेकंड रो है। इस रो को भी फ्रेंड बहुत ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले एच के फंदे को हम स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे। जो फंदा इधर हमने उल्टा बुना था ना, इधर हम सीधा बुनेंगे, यानी एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे। ये वो फंदे हैं जो हमने दो फंदे से तीन फंदे बनाए थे। पहले वाले फंदे को हम सिंगल उल्टा बुनेंगे। अभी हमारे दो फंदे बचे हैं, तो देखिएगा फ्रेंड्स, पहला वाला फंदा हमारा जाली वाला है, दूसरा हमारा फंदा है। दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। यहाँ पे फिर से हमारे तीन फंदे हो गए हैं। तो एच के फंदे को छोड़ के यही तीन फंदे पूरी रो में दोहराने हैं। फिर से रिपीट कर रहे हैं, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ लाएंगे। अब यहाँ पे हमारे तीन फंदे हैं, पहले वाले फंदे को हम उल्टा बुनेंगे। अब ये दो फंदे हैं, जब हम दो फंदों का एक करेंगे, ये पहला फंदा हमारा जाली वाला होना चाहिए। दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फिर से रिपीट कर रहे हैं, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ लाएंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। धागा पीछे करेंगे, फिर से एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ लाएंगे, पहले एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, फिर दो फंदों को एक साथ ऐसे लेते हुए दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ लाएंगे, एच के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। यहाँ पे डिजाइन की सेकंड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। तो फ्रेंड्स, इस तरह दो लाइनों में डिजाइन बन के हमारा ओवर हो गया है। आगे आपने इन्हीं दो लाइनों को बार बार दोहराते जाना है। यहाँ पे फर्स्ट रो को एक बार मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ। पहले फंदे को स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, तीन फंदों में हम डिजाइन बना रहे हैं, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ पे हमने दो फंदों से तीन फंदे बनाने हैं। पहले फंदे को बैक लूप से हम सीधा बुनेंगे, अभी इस फंदे को निकालेंगे नहीं, धागा अपनी तरफ लाएंगे यानी जाली डालेंगे हम। फिर दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। तो देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने दो फंदों से तीन फंदे बना दिए हैं। पहला हमारा फंदा ये है, दूसरा फंदा हमारा जाली वाला है, तीसरा हमारा फंदा है। तो एच के फंदे को छोड़ के इन्हीं तीन फंदों को पूरी रो में दोहराएंगे। फिर से देखिएगा, धागा अपनी तरफ लाएंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करके पहले फंदे को हम सीधा बुनेंगे बैक लूप से, धागा अपनी तरफ लाएंगे। अब दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर से धागे को अपनी तरफ लाएंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करके पहले फंदे को हम बैक लूप से सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए।
फिर से धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करके पहले फंदे को हम बैक लूप से सीधा बुनेंगे। अब इस फंदे को निकालेंगे नहीं, धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, फिर दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और पीछे की तरफ़ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे करके लास्ट के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ पे हमने फ़र्स्ट रो को फिर से रिपीट किया है। अब आते हैं बैक साइड में, ये हमारे डिज़ाइन की सेकंड रो है। यहाँ पे सेकंड रो को हम फिर से रिपीट कर रहे हैं। पहले फंदे को स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, पहले फंदे को हम सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, यहाँ पे पहले फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, फिर दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। तो एच के फंदे को छोड़ के यही तीन फंदे हम पूरी रो में दोहराएँगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ़ लाएँगे। जो हमने दो फंदे से तीन फंदे बनाए थे, पहले वाले फंदे को हम उल्टा बुनेंगे। अब हमने दो फंदों का एक करना है, ये फंदा हमारा जाली वाला है। दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फिर से देखिएगा, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फिर से धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ़ लाके एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, फिर दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ़ लाके एच के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। यहाँ पे सेकंड रो को हमने फिर से रिपीट किया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे डिज़ाइन को हमने दो बार रिपीट किया है। आगे आपने इन्हीं दो लाइनों को बार बार दोहराते जाना है। फ्रेंड्स, जब आप इन दो लाइनों को बार बार दोहराते जाएँगे तो डिज़ाइन बन के कुछ इस तरह नज़र आएगा। बहुत ही प्यारा और बहुत ही आसान सा पैटर्न है। देखिएगा फ्रेंड्स, ये हमारी फ्रंट साइड है और ये हमारी बैक साइड है। तो फ्रेंड्स, आप भी अपने मनचाहे कलर लेकर के इस पैटर्न को बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज का पैटर्न आपको पसंद आएगा। यदि पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।